हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब लोग? Tarot expert triple six पे आपका स्वागत है। गाइस, आज मैं जो रीडिंग कर रही हूँ उसमें मैं ये देखने वाली हूँ कि एक्चुअली मैं ट्रिक लगा के करने वाली हूँ ये रीडिंग, ठीक है? तो हम थ्री टाइम्स chutki baja kar किसी का नाम सोचेंगे और उसके बाद देखेंगे कि वो इंसान आपके बारे में क्या सोचते हैं, ठीक है? इन दिनों आपके बारे में वो इंसान क्या सोचते हैं ये हम चेक करने वाले हैं, ठीक है? तो ये आपके पार्टनर हो सकते हैं इंसान, ये आपके लवर हो सकते हैं, आपकी गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड हो सकते हैं, आपके लाइफ पार्टनर हो सकते हैं, कोई अजनबी भी हो सकता है और लिटरली आपके बॉस, कलीग या कोई भी इंसान के बारे में आप सोच सकते हैं। और ये इंसान मेल और फीमेल कोई भी हो सकता है, ठीक है? तो आप देख लीजिए किसके बारे में सोचना चाहते हैं, ठीक है? हम जाना, हम थ्री टाइम्स chutki baja kar ये जानेंगे कि ये इंसान आपके बारे में सोचते क्या हैं, ठीक है? चलिए देखते हैं, बहुत अच्छा टॉपिक है और पूरी रीडियो वीडियो ज़रूर देखिएगा। और कुछ भी पसंद आता है गाइज ऐसे ही मत जाइएगा, subscribe करना है आपको चैनल को, ठीक है? तो मेरा एक टारगेट है, उसको पूरा करने के लिए हंड्रेड के मेरे हो जाएंगे, तो उसके लिए आप मुझे सपोर्ट कीजिए। Thank you so much guys, जिस जिसने भी अभी तक मेरे चैनल को सपोर्ट किया है और मुझे आ, मेरे चैनल को सपोर्ट किया है, subscribe किया है और मुझे सपोर्ट किया है, ठीक है? Thank you so much guys. Okay, चलिए स्टार्ट करते हैं आज की रीडिंग। ओके, मैं शफल कर लेती हूँ सबसे पहले। ओके, फिर जब मैं कहूँ तब आप मेरे साथ chutki बजाइए, ठीक है? आप जब ये रीडिंग देखें, ये टाइमलेस है, कभी भी आप देखेंगे तो आपसे मैच कर सकते हैं। Okay okay, one more time please. All right, okay, अब आपको थ्री टाइम्स chutki बजाना है मेरे साथ। One two and three. Okay, अब नाम सोचिए किसी का। ओके, सोच लिया गाइस। चलिए अब हम देखते हैं कुछ कार्ड्स जिससे हमको पता चलेगा कि इस इंसान की एनर्जीज़ क्या है, ये आपके बारे में सोचते क्या है इन दिनों, ठीक है? तो सबसे पहले इनकी खुद की एनर्जी क्या है। Man holding a coin. Okay, मैं बताती हूँ आपको, पहले कार्ड्स निकाल लेते हैं। दूसरा, ये आपके बारे में क्या सोचते हैं। केयरिंग कनेक्शन। ओके, ये नंबर भी बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। तीसरा, ये आपके लिए फीलिंग्स क्या रखते हैं। वॉकिंग अवे। आपके बारे में ये दिल से क्या सोचते हैं। Garden and the gate. Okay, और बॉटम वाली एनर्जी इनकी खुद की एनर्जी, यानी कि बॉटम वाली एनर्जी आप ऐसे ही दिखा रही हूँ मैं, फाइनेंशियल कंस्ट्रेंट का कार्ड है, ठीक है। अब देखिए, सबसे पहली बात है कि ये इंसान जो है कहीं ना कहीं आपके वर्क प्लेस से हो सकते हैं, आपका कोई ना कोई पैसे का लेन देन, या जैसे कहते हैं ना कि कोई बिजनेस पार्टनर हो सकता है, कलीग हो सकता है, बॉस हो सकते हैं, ये कोई भी इंसान, लेकिन जैसे कहते हैं ना आपके वर्क प्लेस से जुड़ा हुआ हो सकता है, ठीक है। लेकिन अगर ऐसा भी नहीं है तो पूरी रीडिंग जैसे जनरल है तो जितना आपसे मिले उतना ही लीजिएगा, ठीक है। ये इंसान आपकी दोस्त की कैटेगरी में मैं मान रही हूँ, ठीक है। ये कहीं ना कहीं इनकी एनर्जी ये है कि आपको ये दोस्त मानते हैं, बहुत अच्छा इंसान मानते हैं, आप इनको कोई भी सपोर्ट करते हो ऐसा इंसान मानते हैं, ठीक है। ये आपके बारे में क्या सोचते हैं कि आप इनकी बहुत ज़्यादा केयर करते हो, ठीक है। ये आपके बारे में ये भी सोचते हैं कि आप इनको पसंद करते हो, आप इनको बहुत ज़्यादा केयर करते हो, आपको ये अपने जीवन में लाना भी चाहते हैं। कहीं ना कहीं इस कार्ड से मुझे लगता है कि आपको देखकर ये खुश होते हैं, ठीक है। आपको देखकर ये आपको एडमायर करते हैं, आपको ये पसंद करते हैं, इस तरह से मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहा है।
आपके लिए फीलिंग्स क्या है? ये कहीं ना कहीं आपके पास आने के लिए कहीं ना कहीं कोई सिचुएशन से निकलना चाहते हैं। ऐसा लगता है कि ये इंसान जैसे कहते हैं ना कहीं ना कहीं किसी सिचुएशन को छोड़कर ये आपके पास कनेक्ट होता हुआ फील कर रहे हैं, यानी कि ये चाहते नहीं है, पर ये जैसे कहते हैं ना कि आपसे एक आकर्षण महसूस करते हैं जिससे ये कहीं ना कहीं दूसरी चीज़ों से डिटैच होते जा रहे हैं, ठीक है। ये कहीं ना कहीं वॉकआउट हो रहे हैं किसी चीज़ से या किसी सिचुएशन से या किसी रिश्ते से, ठीक है। ये क्या सोचे हैं, इनके दिल में क्या है, ये अपने आप को थोड़ा सा जैसे कहते हैं ना एक लिमिटेशंस में रखना चाहते हैं, आपके एक दायरा सीमित कर लिया इन्होंने, आपके साथ एक लिमिट बनाकर चलना चाहते हैं, ऐसा मुझे इन कार्ड से लग रहा है। चलिए कुछ कार्ड्स और लेते हैं गाइज, ओके, ताकि हमको पता चले कि इस इंसान के एनर्जीज़ में है क्या आखिरकार। यूनिवर्स हमें गाइड करें। थ्री टाइम्स chutki baja कर जिसका नाम सोचे मेरे व्यूअर्स, उसके बारे में थोड़ा कुछ बताइए। यूनिवर्स एनर्जीज़ बताइए, इस इंसान की खुद की एनर्जीज़ क्या हैं। ओके, सबसे पहले इनकी खुद की energy two of two of wands, ये आपके बारे में क्या सोचते हैं। एस ऑफ वॉन्ड्स, आपके लिए फीलिंग्स क्या हैं इनकी। सिक्स ऑफ वॉन्ड्स, आपके लिए सोचते क्या हैं ये, इन दिनों सोच क्या रहे हैं आपके लिए। Page of cups, okay guys, और यहाँ पे बॉटम वाली एनर्जी, यहाँ पे टावर। देखिए मुझे ऐसा लगता है कि कोई एरीज हो सकता है और एरीज लियो सेजिटेरियस, यानी कि फायर साइन मुझे बहुत ज़्यादा दिखाई दे रहा है यहाँ पे। ये जिनके बारे में आप पूछ रहे हैं वो फायर साइन के हो सकते हैं, एरीज लियो एंड सेजिटेरियस, ठीक है। यहाँ पे देखिए क्या है, सबसे पहले इनका कहीं ना कहीं कोई ब्रेकअप हुआ है या फिर किसी सिचुएशन से वॉकआउट कर रहे हैं, कोई रिलेशनशिप टूटा है या फिर किसी ने छोड़ दिया इनको, ऐसी कोई परिस्थितियाँ इनके आसपास है, ठीक है। मुझे ऐसा लग रहा है इनकी मेन सिचुएशन ये है कि कहीं ना कहीं ब्रेकअप से गुजर रहे हैं, ब्रेक से गुजर रहे हैं, ठीक है। ये आपके बारे में क्या सोचते हैं, आपके बारे में देखूँ तो ये डेफिनेटली इनकी एनर्जी है कि ये किसी का वेट कर रहे हैं कि इनके जीवन में कोई साथी मिले, इनके जीवन में कोई रिलेशनशिप बने जिससे ये खुश रहना सीखे, क्योंकि इनकी ज़िंदगी में अभी तक चीज़ें ख़राब ही हुई है, सही नहीं हुई, ठीक है। जो भी रिश्ते थे वो पनपे नहीं, उससे पहले बिगड़ गए, इस तरह की कोई स्थिति परिस्थिति हो सकती है, ठीक है। तो ये जैसे वेट कर रहे हैं कि कोई इनकी ज़िंदगी में आए ताकि ये डिसीज़न ले अपनी लाइफ के बारे में, आगे लाइफ को ग्रो करें, ठीक है। तो ये वेटिंग पीरियड पे है कि इनको क्या डिसीज़न लेना है, ठीक है। दूसरी बात मुझे यहाँ पे लग रहा है कि आपके बारे में ये सोचते हैं कि आप एक नई शुरुआत चाहते हो, यानी कि दोनों की परिस्थितियाँ कुछ मिली जुली है। ये जैसे नई शुरुआत चाहते हैं, वेटिंग पीरियड पे कि कोई इनकी लाइफ में आ जाए, तो आप भी कहीं ना कहीं ऐसी सिचुएशन से गुजर रहे हो जहाँ पे आप इनकी केयर करते हो और जानते हो कि कहीं ना कहीं आप इनको पसंद करते हो। तो ये जो है आपसे आपके बारे में यही सोच रहे हैं कि आप एक नई शुरुआत के लिए रेडी हो, ठीक है। और यहाँ पे आपके लिए फीलिंग्स क्या हैं, ये वाकई में कोई जीत हासिल करना चाहते हैं, स्ट्रगल है आपके रिश्ते में, लेकिन ये फिर भी कहीं से निकल कर आपके साथ ज्वाइन होना चाहते हैं और विक्टोरियस होना चाहते हैं, ठीक है। इस तरह की एनर्जी मुझे यहाँ पे लग रही है। और यहाँ पे देखिए नेक्स्ट क्या है, ये आपके लिए सोचते क्या है, ये आपको अप्रोच करने की सोच रहे हैं। इन्होंने एक लिमिटेशंस बना रखी जैसे कि मैंने आपको बताया, लेकिन एक लिमिट में आपको जैसे कॉल या मैसेज करना या छोटा कॉल या मैसेज, जैसे कहते हैं ना कोई जेस्चर करना, मतलब ये पेज ऑफ कप्स एक जैसे कहते हैं ना एक छोटा स्मॉल जेस्चर करना या कॉल या मैसेज करना, छोटे रूप में बात करना, इनिशिएट करना, इस तरह की एनर्जी है। तो ये डेफिनेटली आपको एक लव ऑफर देकर इनिशिएट करना चाहते हैं, आपके साथ शुरुआत की नींव रखना चाहते हैं, इस तरह से मुझे यहाँ पे लग रहा है, क्योंकि इनके जीवन में कोई ना कोई ब्रेकअप जैसी स्थितियाँ चल रही है, ठीक है। चलिए देखते हैं कि ये आपके बारे में सोचते क्या हैं। वेट सेकेंड गाइस, ओके, ये आपके बारे में एक्चुअली में क्या सोचते हैं? chutki bajaकर जिनका आप नाम सोच रहे हो वो आपके बारे में सोचते क्या हैं? एंजल्स हमें गाइड करें। आपके बारे में इन दिनों सोचते क्या हैं? chutki bajaकर जिसका नाम सोच रहे हो आप, ये इंसान आपके बारे में सोचते क्या हैं? ओके, अगर रीडिंग मैच करे ज़रूर बताइएगा, ठीक है। कुछ भी साइन मैच करे या स्टार साइन आपसे मैच करें तो ज़रूर बताइएगा, ठीक है। देखते हैं कि ये आपके बारे में असलियत में क्या सोचते हैं। सबसे पहला कार्ड है चॉप वुड, ओके। दूसरा कार्ड हमारे पास go the distance, imagine, last one exchanging gift, और यहाँ पे बिल्डिंग ब्लॉक्स का कार्ड आ गया। ये आपसे रिश्ते को मजबूत करना चाहते हैं। देखिए इनकी main energy number twenty eight again victorious होना, ठीक है, एक रिश्ते को मजबूत करना। ये आपसे रिश्ता जो भी है जैसा भी है, ये डेफिनेटली उसमें एक कमिटेड रिलेशनशिप की सोच रहे हैं, एक रिश्ते को मजबूत करने की सोच रहे हैं, आपके साथ लॉन्ग टर्म तक की सोच रहे हैं, ऐसा मुझे इस कार्ड से लग रहा है। Number forty two, forty seven, twenty और twenty seven, thirty, twenty seven दो बार आए, ओके। और फोर्टी थ्री आप लोगों की एज हो सकती है, फिर कोई ना कोई सिग्निफिकेंट नंबर है। ये नंबर इंपॉर्टेंट होते हैं इसलिए बता रही हूँ। तो इंसान आपके बारे में क्या सोचते हैं, ये रोज़मर्रा के जो काम होते हैं उनमें इनका ध्यान लगा हुआ है, ये शो नहीं करना चाहते एक्चुअली, ठीक है। ये, ये डेफिनेटली आपसे किसी बात की क्लियरिटी चाहते हैं, पर ये शो नहीं कर रहे उस बात को कि मैं, मुझे आपसे कुछ पूछना है, ठीक है। इस बात को ये डिक्लेयर नहीं करना चाहते। दूसरी बात ये है कि यहाँ पे ये आपके बारे में क्या सोच रहे हैं इन दिनों, इन दिनों ये सोच रहे हैं कि आपके इनके बीच में जो गैप बन गया है उसको कम कर दिया जाए, ठीक है। अब नो मैटर आपकी जो भी सिचुएशन है, अपनी सिचुएशन में देखिए ये चीज़ें कहाँ फिट हो रही है, जो मैं बता रही हूँ कहाँ कैसे मैच हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे आपसे जो दूरियाँ बन गई उसको सही करना चाहते हैं। इनको बहुत सारी बातें आपके बारे में इमेजिन होती है, आपको फैंटेसाइज कर रहा है कोई, आपको अपनी लाइफ में लादने के बाद कैसी स्थिति परिस्थिति रहेगी उस बात को इमेजिन कर रहे हैं, ठीक है। ये आपके लिए बहुत ज़्यादा प्लान कर रहे हैं मन ही मन, ठीक है, और आपको इमेजिन कर रहे हैं। इस तरह की ये इन दिनों फीलिंग्स हैं इनकी, ठीक है। ये आपके बारे में सोचते क्या है, ये चाहते हैं कि अगर आप इनके लिए कुछ कर रहे हो तो ये भी कुछ करें, ठीक है। इक्वल गिव एंड टेक वाली बात आ जाती है, और हो सकता है कि मुझे आपके कोई गिफ्ट भी मिले, ठीक है। रिसेंटली अगर आपका कोई बर्थडे वगैरह कुछ सेलिब्रेशन वगैरह आ रहा है तो ये डेफिनेटली आपको कोई गिफ्ट देना चाहते हैं। फॉर एग्जाम्पल कि दिवाली सेलिब्रेशन आ रहा है तो हो सकता है दिवाली पे आपको इनकी तरफ से कोई गिफ्ट मिले, ठीक है। लेकिन ये आपसे रिश्ते को मजबूत करना चाहते हैं, ये इनकी मेन एनर्जी आ रही है, ठीक है। तो ये आपके बारे में क्या सोचते हैं मैंने सब कुछ बता दिया है, क्योंकि आपकी इनकी परिस्थितियाँ भी थोड़ी बहुत मिलती जुलती है। जैसे इनको किसी की ज़रूरत है आपको भी किसी की ज़रूरत है, इस तरह की सिचुएशन मुझे यहाँ पे लग रही है। चलिए देखते हैं कुछ कार्ड्स की कहना क्या चाह रहे हैं, ठीक है।
इनके दिल में आखिरकार है क्या आपके लिए। ओके गाइज, ये हैंडमेड कार्ड है और इसमें से जो गिरेगा मैं आपके लिए देखूंगी। एक तो गिर चुका है नीचे, आप देख रहे हैं, ठीक है। जो मेरे से गिरेगा वो मैं लूँगी आपके लिए। इनका मैसेज होगा, यानी कि इनके दिल में, या जैसे कहते हैं ना आपके लिए क्या भावना है, क्या सोचते हैं आपके बारे में, इनके दिल में क्या कहना चाह रहे हैं, ये हम देखेंगे। जो भी गिरेगा उस कार्ड से। ओके, एक बार शफल और कर लेते हैं। फोर फोर कार्ड गिर चुके हैं। ओ, ये तो सारे गिरने को हैं। वेट सेकेंड। ओके ओके, चलिए देखते हैं कि आपको ये कहना क्या चाहते हैं। मेरे पास थोड़े से कार्ड हैं जिसमें से हम पहला ये पढ़ेंगे, येलो वाला। ये क्या कहना चाहते हैं? Do you think about me as I, यानी कि क्या आप भी इनके बारे में सोचते हो जैसा कि ये सोचते हैं? ये पूछना यही चाह रहे हैं आपसे। इनके दिल में यही है कि ये जिस तरह से आपके बारे में सोचते हैं, क्या आप भी इनके बारे में सोचते हो? You have the most beautiful person I ever met, यानी कि you are the most beautiful person, यानी कि आप वो पर्सन हो जो जिससे इतने सुंदर इंसान हो जिससे भी पहले कभी नहीं मिले, ठीक है। I am severing ties with the karmic partner, यानी कि कोई ना कोई पास्ट रह चुका है, जैसे मैंने कहा वॉकिंग अवे की एनर्जी है, ठीक है। तो इनका कोई कार्मिक है जिसमें अटके हुए हैं, बहुत ज़्यादा टाइज फील करते हैं, ठीक है। यहाँ पे क्या है, I just wanted you to know that I am thinking of you right now, यानी कि ये आपको ये बताना चाहते हैं कि अभी राइट now ये आपके बारे में ही सोच रहे हैं, ठीक है। और I never imagine so much perfection, यानी कि इतना प्यार ये किसी की और से फील ही नहीं कर पाते। I am too afraid to talk to you, यानी कि ये भी आपसे बात करने में डरते हैं, ठीक है। तो इनके मन की बात बता दी है मैंने, ये आपके बारे में क्या सोचते हैं, बिल्कुल आपके बारे में रिश्ते को मजबूत करना चाहते हैं, आपके बारे में इक्वल गिव एंड टेक चाहते हैं, आपके बारे में फैंटेसाइज भी करते हैं आगे की जो जीवन है, ठीक है। ये आपसे दूरियों को कम करना चाहते हैं, पर ये सारी जो बातें हैं ये सब जैसे कहते हैं ना कि अभी मतलब आपको शो नहीं करना चाहते हैं, ऐसा मुझे यहाँ पे फील होता है। लेकिन जब मैंने बताया है तो कुछ ना कुछ तो आपके लिए ज़रूर होगा, ठीक है। तो आप पता लगाइए इंसान आपके बारे में क्या सोचते हैं। वेल, हालांकि मैंने बहुत कुछ आपको बताया है, उससे आपको आइडिया लग ही गया होगा, ठीक है। तो गाइज़ अगर रीडिंग आपको पसंद आती है, कुछ कुछ रेजोनेट होती हुई नज़र आती है, तो बिल्कुल आप मुझे बताइए कि कौन इंसान है, क्या है, ठीक है। आपकी किस मतलब ये तो आप बता ही सकते हैं कि आपको आ, किस किस वे से मिले, ये आपके वर्क प्लेस से हैं या आपके आपके नेबर में हैं, या फिर इस तरह की बातें आप जो शेयर कर सकते हैं उनसे ज़रूर कीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट रीडिंग में फिर से मिलती हूँ गाइस, तब तक के लिए बाय बाय।